बॉलिवुड की मशूर एक्ट्रेस अनुश्का शर्मा और क्रिकेटर विरात कोहली इन दिनों काफी चर्चा में बने हुए हैं। हाल ही में दोनों महाकालेश्वर के दर्शन के लिए उजयन पहुचे जिससे जुड़ी तस्वीरे सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है। बेटी वामिका नहीं दिखी तो चलिए एक। नजर डालते हैं अनुश्का शर्मा और विरात कोहली की इन फोटोस पर। अनुष्का शर्मा और विरात कोहली उज्जैन में महकालेश्वर के दर्शन के लिए पहुचे फोटो में परंपरा के मुताबिक जहां अनुष्का शर्मा ने साड़ी पहनी तो वहीं विरात कोहली धोती में नजर आए अनुष्का शर्मा और विराट कोहली ने महकालेश्वर मंदिर में सभी आम लोगों के साथ आरती की उनकी यह साधगी फैंस को खूब पसंद आ रही हैं, दर्शन के लिए बैठी अनुष्का शर्मा हाथ जोड़े दिखाई दी। फोटो में एक्ट्रेस का साधापन फैंस को खूब भाया वही विराट कोहली के अन्दास की भी लोग तारीव करते नहीं ठक रहे हैं। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा फोटोस में महकाल की भक्ती में लीन नजर आए। बता दे कि दोनों वहां रहकर मंदर में होने वाले भजन कीर्तन का भी हिस्सा बने अनुष्का शर्मा और विराट कोहली ने महकाल के मंदर में साथ में आर्ती की इस से जुड़ा उनका विडियो भी खूब चर्चा में बना हुआ है। अनुष्का शर्मा और विराट कोहली की इन तस्वीरों को देखकर फैन्स खूद तारीफे कर रही हैं। एक यूजर ने लिखा, बहुत अच्छा लगा इनको भगवान की शरण में देखकर, वहीं दूसरे यूजर ने लिखा, इन्हें ऐसे देखकर अच्छा लगा। बता दे कि कुछ यूजर ने विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की फोटोस देखकर, क्रिकेटर की सेंचुरी की भी कामना की एक। यूजर ने लिखा, अब तो विराट की सेंचुरी तै है, वहीं दूसरे यूजर ने लिखा, ओम नम, शिवाय, भगवान विराट का फॉर्म वापिस दिला दो, बता दे कि अनुष्का शर्मा और विराट कोहली के साथ, इन फोटोस में कहीं भी उनकी बेटी वामिका नही दिखाई दी ऐसे में कहा जा सकता है, कि दोनों बेटी के बगैर ही दर्शन के लिए गए थे, बता दे कि इससे पहले विराट कोहली और अनुष्का शर्मा विरिंदावन भी दर्शन करने के लिए गए थे, कपल की उन तस्वीरों ने भी सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खि बटोरी थी, इसी के साथ मिलते हैं, आपको हमारे अगले विडियो में तब तक के लिए आपको यह विडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षन में अपनी राय जरूर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले